जय हिंद दोस्तों। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इंडिया पोस्ट उत्तर प्रदेश डाक विभाग GDS online form 2020 post preference के बारे में कि कैसे आप एक साथ में 20 प्रेफरेंस दे पाओगे। तो आप इस वीडियो को देखते रहिए, मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूं, जिससे कि आप इस वीडियो में लाइव देखने वाले हो कि कैसे आपको एक बार में 20 पोस्ट प्रेफरेंस देनी है। तो अगर आपका ये सवाल है या फिर आप जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए खास होने वाली है। इसके अलावा अगर आपको लगता है कि जो आप यहाँ पर पोस्ट प्रेफरेंस चूज करोगे, क्या आप एक ही पोस्ट ऑफिस को बार-बार अलग-अलग पोस्ट प्रेफरेंस में चूज कर सकते हो या फिर नहीं कर सकते हो, तो ये जानकारी भी आपको इसी वीडियो में क्लियर हो जाएगी। पर दोस्तों ये सब जानकारी देने से पहले मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मैंने आ, वीडियो के अंदर एक सीरीज शुरू की है जिसमें कि मैं आपको प्रत्येक वीडियो के अंदर एक जीके का क्वेश्चन पूछता हूं और जो लोग उसमें सबसे पहले राइट आंसर देंगे दो कैंडिडेट, उनको मैं पचास रुपये का पेटीएम करूंगा। बट ये पेटीएम आपको तब मिलेगा जब आप लगातार 10 वीडियो के ऊपर अपना आंसर दोगे। अब ये मैटर नहीं करता कि आपने आ, पहली वीडियो को सबसे पहले आंसर देकर के बाद की वीडियो में आंसर सबसे पहले दिया है या नहीं दिया है, बट आपको बाकी की वीडियो में आंसर ज़रूर करना होगा अगर आप आ, जो आपका पेटीएम है उसको पाना चाहते हो। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर मैं आपको वो क्वेश्चन देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपका सवाल है, medical termination of pregnancy amendment bill 2020 के अनुसार गर्भपात की अनुमति के लिए ऊपरी सीमा क्या है? तो आपका ऑप्शन ए है 28 सप्ताह, बी है आपका 24 सप्ताह, सी है आपका 20 सप्ताह और डी है आपका 27 सप्ताह यानी कि वीक। तो जो भी आपको लगता है इसका राइट आंसर है आपको कमेंट के माध्यम से बताना है। साथ ही आपको वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा। ये इसके नियम और कंडीशन है अगर आप पूरी तरीके से एलिजिबल होना चाहते हो। अब चलिए दोस्तों मेन पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको ये भी याद दिला दूँ, ये भर्ती आपकी निकाली गई है तीन हज़ार नौ सौ इक्यावन पदों पर और अगर आपने अभी तक इसका फॉर्म फिलअप नहीं किया तो आप यहाँ पर ये मेरी वीडियो देख करके फॉर्म फिलअप कर सकते हो। इसमें मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दी है फॉर्म को भरने की। इसके अलावा अगर आपने अभी तक एलिजिबिलिटी की वीडियो भी नहीं देखी तो आपको ये वीडियो भी यहीं पर मिल जाएगी। मैं आपको इनके डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देने वाला हूँ। और साथ ही दोस्तों अगर आपने अप्लाई कर लिया है और आपके कुछ सवाल है इस भर्ती को लेकर के, जैसे कि आपके सामने यहाँ पर डिस्प्ले पर सवाल दिए जा रहे हैं, इस वीडियो के अंदर मैंने इन सभी सवालों के आंसर किए हैं, तो अगर आप इनका आंसर जानना चाहते हो तो आपके लिए ये वीडियो भी खास होने वाली है। इसका लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर साथ ही अगर आपको ये जानना है कि ग्रामीण डाक सेवा क्या है, इसमें आपकी जो प्रोफाइल कैसे रहती है, किस तरह का काम करना पड़ता है, कितनी सैलरी आपको मिलती है और क्या आपका प्रमोशन भी होता है या फिर नहीं होता है, तो ये सब जानकारी आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी और इस वीडियो का लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए दोस्तों मैंने इस वीडियो के, इस वीडियो में मैंने जो आपको मेन जानकारी देनी है ये तो मैं आपको देने ही वाला हूँ, बट आपके अगर कोई और सवाल थे इनका आंसर भी अन्य तरीके से आपको दे दिया है। अब बात करते हैं इसके बारे में कि आप पोस्ट प्रेफरेंस कैसे दे पाओगे। तो दोस्तों अगर आपने अप्लाई कर लिया है या फिर आप अप्लाई करने वाले हो तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आना है और आने पर आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक कर देना है। मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको अगर आप 20 प्रेफरेंस पर आवेदन कर रहे हो तो आपको उसकी फ़ीस भी अलग से देनी होगी, यानी कि प्रत्येक आपकी जो 5 प्रेफरेंस है उसके लिए आपको हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटर, इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर करना है। इसके बाद आपको सर्कल अप्लाइंग फॉर में उत्तर प्रदेश चूज करना है और इसके बाद आपको सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपकी डेट ऑफ बर्थ आ जाएगी। तो जब आपने फॉर्म को सबमिट किया था या फिर रजिस्ट्रेशन किया था उसके बाद जो आपने डेट ऑफ बर्थ चूज की थी वही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आपको सिलेक्ट करनी होगी। तो चलिए मैं यहाँ पर एक डेट ऑफ बर्थ जो कि मेरे फॉर्म के अंदर मैंने फिलअप की थी वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। आपको भी सेम तरीके से जानकारी यहाँ पर सिलेक्ट करनी होगी। तो चलिए यहाँ पर थोड़ा वेट हो रहा है, मैं यहाँ पर एक एक करके ये जानकारी सिलेक्ट कर लेता हूँ और सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे with this registration number you have already applied, do you wish to continue, यानी कि इस रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ आपने पहले भी अप्लाई कर लिया है और जो लोग इस फॉर्म को एस सी एस टी से भर रहे हैं उनको कोई फीस नहीं देनी है और डायरेक्टली इंटर, अगले इंटरफेस पर आ जाएंगे। बट अगर आप इस फॉर्म को जनरल ओबीसी से भर रहे हो तो आपको हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी है। और जैसे कि मैंने अभी आपको वीडियो की शुरुआत में भी बताया कि इसमें प्रत्येक पाँच प्रेफरेंस के लिए आपको हंड्रेड रुपये एप्लीकेशन फ़ीस देनी होगी, यानी कि बीस प्रेफरेंस के लिए आपको चार सौ रुपये फीस देनी है। तो यहाँ से आपको ओके कर देना है। अब ओके करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा जो कि डायरेक्टली आपके सामने प्रेफरेंसेस का पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपके सामने दिया जा रहा है maximum allowed option twenty, number of fees receive paid, यहाँ पर आपको फीस भी दी जाएगी अगर आप जनरल ओबीसी से इस फॉर्म को भर रहे हो। टोटल एलिजिबल ऑप्शन यहाँ पर 20 है, यूज्ड ऑप्शन 5 है, क्योंकि 5 जब आपने इसके अंदर रजिस्ट्रेशन किया होगा या फिर अप्लाई किया होगा तो 5 तो आपने तभी यूज कर ली होगी, 15 का आपके सामने अभी ऑप्शन दिया जा रहा है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको सेम तरीके से अपना डिवीजन चूज करना है जिस डिवीजन में आप रखना चाहते हो। मैं यहाँ से सहारनपुर सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर यहाँ पर बात आती है सिलेक्ट पोस्ट, यानी कि आप किस पोस्ट में रखना चाहते हो, तो आपको अपना पोस्ट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना है। अब आपका सवाल ये है कि क्या हम सभी जो प्रेफरेंस यहाँ पर देने वाले हैं उन सभी प्रेफरेंस में सेम डिवीजन और सेम पोस्ट ऑफिस चूज कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपका आंसर है कि आप नहीं कर सकते। जी हाँ दोस्तों, आप ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते कि अगर आप चाहते हैं कि आप सभी के अंदर सेम डिवीजन सेलेक्ट करें और सेम पोस्ट ऑफिस सेलेक्ट करें, क्योंकि मैंने मैंने ऐसा यहाँ पर करके देख लिया है। आप जैसे कि वीडियो में देख पा रहे हो यहाँ पर आपके सामने सेम पोस्ट ऑफिस चूज है और साथ ही सेम उसका जो डिवीज़न है वो चूज है। बट यहाँ पर इसके बाद जैसे ही मैंने सेव एंड प्रिंट के ऊपर क्लिक किया तो यहाँ पर आया कि ये ऑलरेडी रजिस्टर्ड है, इसलिए आपको यहाँ पर अलग ही चूज करना होगा। आप यहाँ पर मे बी डिवीजन सेलेक्ट कर सकते हो, बट यहाँ पर जो उसका पोस्ट ऑफिस है वो आप सेम बिल्कुल भी नहीं रख सकते। जैसे कि यहाँ से मैं जो आपका डिवीजन है वो सेम रखता हूँ, बट यहाँ पर जो पोस्ट ऑफिस है उसको अलग सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसी प्रकार से मैं ये सभी सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको भी सेव एंड प्रिंट के ऊपर क्लिक कर देना है। सेव एंड प्रिंट के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देखोगे एप्लीकेशन सबमिटेड सक्सेसफुली। इसका मतलब ये है कि आप लोग यहाँ पर डिवीजन सेलेक्ट कर सकते हो सेम, बट जो उसके अंदर पोस्ट ऑफिस आते हैं वो आपको अलग-अलग चूज करने होंगे। और यहाँ पर दोस्तों आपके सामने नीचे प्रिंट के अंदर जो आपने अभी रिसेंट में प्रेफरेंसेस चूज की है वो देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पर पूरी जानकारी दी जा रही है, सर्कल आपका क्या है और पोस्ट नेम आपका क्या है। इसी प्रकार से दोस्तों आप लोग अन्य प्रेफरेंस भी चूज कर सकते हो, वो आपको सेम तरीके से यही प्रोसेस, अ, रिपीट करना होगा। यानी कि यहाँ पर आपको अप्लाई ऑनलाइन के ऊपर क्लिक करना है, जो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको यहाँ पर, अ, इसके अंदर डाल देना है। अपना सर्कल यहाँ पर उत्तर प्रदेश चूज करना है, सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको सेम तरीके से अपनी डेट ऑफ बर्थ चूज करनी होगी। तो चलिए एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपने अपना जो ईयर है वो सिलेक्ट कर लेना है, म-, मंथ सेलेक्ट करना है और डे सेलेक्ट करना है और उसके बाद नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद सेम इंटरफेस आएगा, आपको यहाँ से ओके करना है और ओके करने के बाद आप यहाँ पर फिर से प्रेफरेंसेस के ऊपर आ जाओगे और अब यहाँ पर आप देखोगे यूज्ड ऑप्शन 10, यानी कि आपने 5 और ऑप्शन यूज कर लिए, जैसे कि आपने अभी वीडियो में देखा, ये मैंने आपको दिखाया। और आप आ-, अन्य जो आपकी प्रेफरेंसेस है वो भी आप इसी प्रकार से दे सकते हो और फिर आपको same process save and print के ऊपर क्लिक करके कर लेना है। और फिर अगर आप 5 और प्रेफरेंस देना चाहते हो तो आपको फिर से थर्ड टाइम ये जो प्रोसेस है वो रिपीट करना होगा। इस प्रकार से दोस्तों आप ये सभी प्रेफरेंसेस दे पाओगे। और अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है प्रेफरेंसेस दे, देने में तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, या फिर आपका कोई अन्य सवाल है तो वो भी आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूंगा कि आपको जल्द से जल्द जवाब दूं, या फिर अगर सवाल ऐसा है कि जो कि बार बार रिपीट हो रहा है तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बना दूंगा और आपको उनका आंसर प्रोवाइड कर दूंगा। अगर आपका इनमें से कोई एक सवाल है जो कि मैंने शुरुआत में आपको वीडियो में बताया था तो आपको ये वीडियो वॉच कर लेनी है। अगर इन वीडियो के अंदर आपकी संतुष्टि नहीं होती आंसर की तो फिर आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। दोस्तों ये थी आपकी उत्तर प्रदेश GDS Bharti 2020 online form post preferences के बारे में पूरी जानकारी। I hope ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और साथ ही साथ GyanDev Host यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को दबा दे ताकि आपको आगे आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल पाए। जय हिंद दोस्तों।